प्यारों जोस्तों आज किस टूटोरियल में हम सीखेंगे कि कम्टिशिया में हम कॉल आउट कैसे एड़ कर सकते फर एक्जमपल मैं अपने वीडियो के इस पार्ट में कुछ कुमेंट देना चाहता हूं या कुछ भी लिखना चाहता हूं तो इसके लिए कॉल आउट का अप् यहां पर यूज कर सकते फर एक्जमपल अगर मैं यह यूज करना चाहूं तो यहां पर हम इसको जो साइस है साइस यहां से अजिस्ट कर सकते लोकेशन यहां से सेट कर सकते कहां पर हम इसको पॉइंट कर रहे हैं फर एक्जमपल यहां पर इसका जो टेक्स है हम यहां से ट ओके यह जो टेक्स है इस टेक्स को यहां से हम कर सकते हैं तो इसको हम स्लिक करके साइज यहां से बढ़ा सकते हैं सेम लाइक वर्ड वर्ड और वोटपाथ किसी में भी आप लोगों ने काम किया होगा तो यहाँ से हम align, lift, right, center, यह बिल्कुल center, ओके दोस्तो, और यहाँ से हम ticks को bold भी बना सकते हैं, आप try केजएगा कुछ भी, यहाँ से bold बनाया हमेने, और यहाँ से जो fill का option है, यहाँ से हम इसको किसी भी color से fill कर सकते हैं दोस्तो, और यहाँ पे कुछ effects है, style है, style वगएर भी हम apply कर सकते हैं, दोस्तो, तो आप vertical and horizontal यहाँ से हम rotate कर सकते हैं, आपको border चाहिए या नहीं चाहिए, किस color में border चाहिए, यह यहाँ से हम adjust कर सकते हैं, दोस्तो, और यह मैंने change किया, दोस्तो, यह तो होगी इधर part, यह जो, यह ticks का color होना चाहिए, दोस्तो, ticks का color यहाँ से हम change कर सकते हैं, और इसको, यहाँ पे मैं रखना चाहता हूँ, as a lower third, जब मेरा video 5 seconds तक आएगा, और 7 seconds पे यह मैं लगाना चाहता हूँ, तो हम यहाँ पे लगाते हैं, इसको, हाँ लंग हम इसको लगाना चाहेंगे, यहाँ पे हाँ लंग यह हमारे screen पे होगा, तो यहाँ से हम, जितना हम इसको बढ़ाना चाहें, यहाँ से बढ़ा सकते हैं, अगर हमें चाहिए कि इसको full video के साथ रखना चाहें, तो यहाँ पे full video पे लगा सकते हैं, अगर हमें पान सेकंड और चे सेकंड चाहिए, तो हम यहाँ से इसको adjust कर सकते हैं, कितना सेकंड हमें यह चाहिए, तो यहाँ पे कुछ option भी है दोस्तो, fade in and fade out का, एक सेकंड fade in है, एक सेकंड fade out है, जब मैं इसको click करता हूँ, तो यह, देखिए दोस्तो, इसका जो fade in है, शुरू में कुछ भी नहीं है, जब एक सेकंड तक पहुंचता है, तो यह, यह, बिलकुल जाहर हो जाता है, इसका जो obesity है, वो 100%, अभी इसको खत्म होने में भी ऐसा ही है, एक सेकंड पहले से यह, fade out हो जाए गया हाँ से, तो यह भी आप लोग अपनी यूटूब वीडियो में, वीडियो में यूज करिए, अगर इसका और भी option है, दोस्तो, इस option को भी आप लोग अजिस्ट कर सकते हैं से कुछ भी, left, right, top, तो दोस्तो, सब में try कीजिएगा, अपने मर्जी का, इसका जो transparency का भी किदर option है, अग अगर आप इसको transparent रखना चाहते हैं, तो भी आप रख सकते हैं दोस्तो, तो hope you like this tutorial दोस्तो, हम एक से ज्यादा भी ये लगा सकते हैं, for example, अगर इदर मैं ये लगाना चाहूँ तो, तो दोस्तो हम multiple, multiple भी लगा सकते हैं, किसी जगे में भी, कुछ भी लगा सकते हैं, दोस्तो, यहाँ पर, तो दोस्तो, यहाँ से हम एक से ज्यादा भी लगा सकते हैं, और अगर हम ये फिल नहीं चाहिए, तो फिल में जाके, यहाँ से no film, only text भी लगा सकते हैं, तो hope you like this tutorial, यह भी try किजएगे अपने ये वीडियो में, as a lower third, as a comment, त hope, I will learn something, next tutorial के लिए, bye-bye, तब तक के लिए